मूवी की शुरुआत होती है ईयर 2007 में इराक से, जब इराक के प्रेसिडेंट बुश अमेरिका और इराक के बीच चल रहे वॉर को खत्म करने की घोषणा करते हैं, जिस वजह से दोनों देश के बीच चल रही युद्ध अब खत्म हो जाती है। लेकिन उसके बावजूद भी अमेरिका अपने दो स्नाइपर्स को इराक भेजती है, क्योंकि अमेरिकन कंपनी का इराक में पाइपलाइंस कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था। हालांकि वॉर खत्म हो गया था, लेकिन दुश्मन देश में अमेरिकन वर्कर सुरक्षित नहीं थे, क्योंकि कोई था जो अभी भी उन वर्कर्स को यहाँ मार रहा था। इसलिए सार्जेंट Matthews को उसके spotter Sergeant Isaac के साथ यहाँ भेजा गया था। इन लोगों का काम उन्हें मारना था जो कंस्ट्रक्शन पर काम कर रहे लोगों को मार देते हैं। दोनों तेज धूप में पत्थरों के बीच छुपकर पाइपलाइन पर नजर रखे हुए थे कि कहीं यहाँ पर कोई दुश्मन तो नहीं है। दोनों छुपकर अपना काम कर रहे थे। धीरे धीरे समय बीतता है और इन दोनों को यहाँ छिपे हुए पूरे 20 घंटे से भी ज्यादा का समय हो जाता है। घंटों तक इंतजार करने के बाद Matthews का सब्र टूटने लगता है और वो Isaac से कहता है कि मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर कोई Iraqi सोल्जर है, क्योंकि इस जगह पर केवल कुछ मरे हुए वर्कर्स और कुछ मरे हुए अमेरिकन गार्ड्स है। इसके अलावा मुझे वहाँ कोई भी दिखाई नहीं दे रहा, इसलिए हमें वहाँ खुद जाकर चेक करना चाहिए। लेकिन Isaac कहता है कि नहीं, हमें वहाँ नहीं जाना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर जितने भी लोग मरे हैं उन्हें किसी ने हेडशॉट से मारा है। हो सकता है कि इस जगह पर कोई Iraqi sniper हो जिसने उन लोगों को मारा है, और मुझे लगता है कि शायद वो sniper जुबा होगा। दरअसल जुबा एक बहुत ही खतरनाक Iraqi sniper था, लेकिन Matthews कहता है कि आखिर 30 सेकंड में कोई 8 लोगों को कैसे मार सकता है। Matthews को लगता है कि यहाँ पर जितने भी लोग मारे गए हैं उन लोगों पर किसी ग्रुप ने हमला किया होगा, लेकिन Isaac को लगता है कि जरूर यहाँ पर कोई न कोई sniper मौजूद है। अब उन दोनों को यहाँ इंतजार करते हुए पूरे 24 घंटे बीत जाते हैं और उन 24 घंटों में उन्हें यहाँ कोई भी एक्टिविटी देखने को नहीं मिली थी। Matthews का सब्र टूट जाता है और वो खड़ा हो जाता है। Matthews Isaac से कहता है कि वहाँ पर कोई दुश्मन नहीं है, इसलिए मैं खुद वहाँ चेक करने जा रहा हूँ और अगर तुम चाहो तो तुम मुझे पीछे से देख सकते हो। Isaac अभी भी Matthews को वहाँ जाने से मना करता है, लेकिन Matthews उसकी बात नहीं मानता और वो कंस्ट्रक्शन वाली जगह पर जाने लगता है। Isaac पीछे से उस पर नजर रखता है। कंस्ट्रक्शन साइट पर आकर Matthews को अमेरिकन सोल्जर्स और वर्कर्स की डेड बॉडीज दिखाई देती है। Matthews को एक मरे हुए सोल्जर के पास से रेडियो मिलता है, जिसे लेकर वो आगे बढ़ता है। दूसरी तरफ Isaac Matthews को ठीक से देख नहीं पाता, क्योंकि Isaac की स्कोप खराब हो जाता है। Isaac Matthews को उसके बारे में बताता है तो Matthews कहता है कि मैंने तुम्हें कई बार कहा कि तुम अपने स्कोप को बदल लो और कोई नया स्कोप ले लो। Isaac कहता है कि नहीं, ये स्कोप डीन का है और डीन इस दुनिया में नहीं है, इसलिए इस स्कोप को मैं उसकी आखिरी निशानी समझकर अपने पास रखता हूँ। दूसरी तरफ Matthews जब सारी डेड बॉडीज को चेक करता है तो उसे पता चलता है कि यहाँ पर जितने भी लोग मारे गए हैं वो सारे हेडशॉट से मारे गए हैं। Matthews जल्दी से ये बात Isaac को बताता है Isaac कहता है कि तुम जल्दी से वहां से निकलो, लेकिन Matthews अभी भी वही खड़ा होता है क्योंकि वो जानना चाहता था कि आखिर उन्हें मारा किस तरफ से गया है। लेकिन तभी Matthews को एक गोली आकर लगती है और वो नीचे गिर जाता है। Matthews Isaac को बताता है कि मुझे गोली लगी है। ये सुनकर Isaac भागकर उसके पास जाने लगता है। वो sniper Isaac पर भी गोली चलाता है, लेकिन Isaac गोली से बचने के लिए जिगजैग पोजीशन में भागता है। Isaac Matthews के पास पहुंच जाता है, लेकिन तभी एक गोली उसके पैर में लग जाती है, जिस वजह से वो घायल हो जाता है। Isaac उस sniper से बचने के लिए एक वॉल के पीछे आकर छुप जाता है ताकि वो इसे देख ना सके। उधर Matthews दर्द से तड़प रहा था। वो Isaac से बेस पर कांटेक्ट करके बैकअप और रेस्क्यू टीम को बुलाने के लिए कहता है। इधर Isaac के पैर में गोली लगी थी, इसलिए वो अपने घाव पर पट्टी बांधता है ताकि नीचे गिर रहे ब्लड को रोका जा सके। इसके बाद वो बैग से रेडियो निकालकर अपने बेस से कांटेक्ट करने की कोशिश करता है ताकि वो अपने लिए मदद बुला सके, लेकिन रेडियो में कोई भी फ्रीक्वेंसी नहीं होती क्योंकि रेडियो का एंटीना टूट चुका था। उस sniper ने जानबूझकर एंटीना को टारगेट किया था ताकि वो अपने बेस से कांटेक्ट न कर पाए। हम देखते हैं कि Matthews अभी जिंदा है और वो अपने राइफल तक पहुंचने की कोशिश कर रहा था, लेकिन Isaac उसे कहता है कि तुम हिलो मत, वरना वो sniper तुम्हें गोली मार देगा। Isaac वॉल में एक होल करके अपने स्कोप को वहां लगा देता है ताकि वो उस sniper को देख सके। इसके बाद वो अपने पैर में लगी गोली को बाहर निकालने लगता है। ऐसा करने से उसे काफी तेज दर्द होता है, लेकिन वो गोली बाहर निकल जाती है। अब दर्द की वजह से Isaac यहाँ बेहोश हो जाता है। कुछ समय बाद जब उसे होश आता है तब उसे रेडियो पर कुछ हलचल सुनाई देती है। Isaac को लगता है कि बेस के लोग उससे कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए ये उन्हें अपना नाम बताता है और कहता है कि हमें गोली लगी हुई है, इसलिए हमें मदद चाहिए। वो लोग उधर से कहते हैं कि हम तुम्हें देख नहीं पा रहे हैं, इसीलिए तुम हमें अपनी एग्जैक्ट लोकेशन बताओ, या फिर तुम जहां हो वहां से खड़े होकर गोली चलाओ, तभी हम तुम्हारे पास आकर तुम्हें बचा लेंगे। उनकी बात सुनकर Isaac थोड़ा परेशान हो जाता है, जिस वजह से इसे उस आदमी के ऊपर शक होने लगता है। वो आदमी जो करने के लिए Isaac से कह रहा था वो सारी चीजें नियमों के खिलाफ थी। Isaac नोटिस करता है कि उस आदमी का एक्सेंट एक अमेरिकन की तरह बिल्कुल भी नहीं लग रहा है, इसलिए ये समझ जाता है कि वो वही sniper है जिसने इन्हें गोली मारी है। वो sniper अब इसे भी मारना चाहता है, इसलिए वो इसकी एग्जैक्ट लोकेशन पूछ रहा है। दरअसल उस sniper को Isaac के रेडियो की फ्रीक्वेंसी मिल गई थी, जिस वजह से वो इससे बात कर सकता था। Isaac कहता है कि मैं जानता हूँ कि तुम कौन हो। ये सुनकर वो कहता है कि मैं जानता था कि तुम मुझे पहचान लोगे, इसलिए अगर तुम यहाँ जिंदा रहना चाहते हो और अगर अपने साथी को भी जिंदा देखना चाहते हो तो तुम मुझसे बात करते रहो। Matthews को जिंदा रखने के लिए Isaac को ना चाहकर भी उस sniper से बात करनी पड़ती है। वो sniper Isaac से कुछ पर्सनल सवाल पूछता है, जैसे कि ये sniper कैसे बना और उसके परिवार में कौन कौन है। वो sniper Isaac के बारे में सारी चीजें जानने लगता है। Isaac उसे वो सब इसलिए बताता है ताकि वो उसे अपनी बातों में उलझा कर रखे। Isaac sniper की लोकेशन जानने के लिए अपने स्कोप से देखता है और जमीन पर एक मैप बनाता है और सोचता है कि आखिर वो sniper कहाँ हो सकता है। Isaac उस sniper से पूछता है कि तुम कौन हो, तो वो कहता है कि मैं यहाँ का एक सिविलियन हूँ और मैं सिर्फ अपने देश को बचाने की कोशिश कर रहा हूँ। Isaac कहता है कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, यहाँ का युद्ध तो अब खत्म हो चुका है। तुमने यहाँ जितने भी लोगों को मारा है वो सारे मासूम लोग थे, क्योंकि वो लोग सिर्फ पाइपलाइन में काम कर रहे थे और उस पाइपलाइन को बनने के बाद उससे इराकी गवर्नमेंट का ही फायदा होगा, लेकिन तुम यहाँ काम कर रहे लोगों को मारकर सारी चीजें खराब कर रहे हो और तुम खुद को एक इराकी कहते हो। ये सुनकर वो आदमी हंसने लगता है और कहता है कि कोई युद्ध खत्म नहीं हुआ, युद्ध सिर्फ तुम्हारे लिए खत्म हुआ है। हम जैसे लोगों के लिए युद्ध अभी खत्म नहीं हुआ। तुम्हें क्या लगता है कि क्या वो सारे पैसे इराकी गवर्नमेंट को मिलेंगे? ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, बल्कि वो सारे पैसे अमेरिकन गवर्नमेंट को मिलेंगे। Isaac को यहाँ एक सोल्जर के पास रेडियो दिखाई देता है, इसीलिए ये उस sniper की बात इग्नोर करके रेडियो लेने की कोशिश करता है, लेकिन वो sniper कहता है कि मुझसे बात करते रहो वरना मैं Matthews को मार दूंगा। ये सुनकर Isaac कहता है कि तुम्हें उसका नाम कैसे पता? sniper कहता है कि मुझे तो ये भी पता है कि तुमने कितने लोगों को मारा है और अगर आज मैंने Matthews को मार दिया तो ये वो दूसरा आदमी होगा जो तुम्हारी गलती से मारा जाएगा, क्योंकि तुम्हारी गलती से पहले भी एक आदमी मर चुका है जिसका नाम डीन था। दरअसल डीन Isaac की गलती से मरा था क्योंकि Isaac का निशाना चूक गया, जिस वजह से वो गोली डीन को लग गई और वो मारा गया। sniper की बात सुनकर Isaac काफी हैरान होता है और सोचता है कि आखिर उसे ये सब कैसे पता चला। Isaac को प्यास लगी हुई थी, इसलिए वो अपनी बॉटल निकालकर पानी पीता है, लेकिन बॉटल खाली होती है क्योंकि sniper ने बॉटल के बीच में गोली मारी थी। sniper कहता है कि मैंने जानबूझकर बॉटल में गोली मारी थी। Isaac कहता है कि तुम बकवास कर रहे हो क्योंकि कोई भी इतना सटीक निशाना नहीं लगा सकता। sniper कहता है कि मैंने तुम्हारे रेडियो को तोड़ दिया ताकि तुम अपने बेस से कांटेक्ट ना कर पाओ और मैंने जानबूझकर तुम्हारे पैर में गोली मारी है ताकि तुम यहाँ से भाग ना पाओ। sniper कहता है कि तुम बिना पानी और इलाज के यहाँ तड़प तड़प कर मरने वाले हो। Isaac कहता है कि तुम एक आतंकवादी हो। ये सुनकर वो आदमी हंसने लगता है और कहता है तुम लोग हमारे देश में बंदूक लेकर आते हो और हम पर गोलियां चलाते हो और तुम मुझे ही आतंकवादी बोल रहे हो। कुछ देर बाद Isaac उस sniper को देख लेता है जो कि एक बड़े से कचरे के ढेर में छिपा हुआ था, लेकिन Isaac को अभी भी sniper की एग्जैक्ट लोकेशन मालूम नहीं थी। 24 घंटे लगातार उस कचरे के ढेर में छिपे रहना और उसके बाद भी एकदम परफेक्ट निशाना लगाना, ये काम केवल जुबा ही कर सकता था। Isaac कहता है कि तुम कहीं जुबा तो नहीं। कुछ समय बाद यहाँ धूल भरी हवाएं चलने लगती है। Isaac उस चीज का फायदा उठाता है और जल्दी से एक मरे हुए सोल्जर के पास आता है। Isaac उसका बैग लेकर वापस से वॉल के पीछे आकर छिप जाता है। वापस आकर वो देखता है कि उसका स्कोप टूट गया है, जिस वजह से वो अब उस sniper को नहीं देख पाएगा। इसे यहाँ रेडियो पर कुछ हलचल सुनाई देती है। Isaac को पता चलता है कि Matthews अभी भी जिंदा है। Isaac उसे sniper की लोकेशन बताता है और वो sniper को अपनी बातों में उलझा कर रखता है ताकि Matthews अपनी राइफल तक पहुंच जाए।
Matthews के पास एक एम्बलम था जो एक शीशे की तरह काम करता है, इसलिए वो उस एम्बलम से कचरे के ढेर की तरफ देखता है। साथ में ही वो रेंगते हुए अपने राइफल को लेने की कोशिश करता है। sniper Isaac को बताता है कि पहले वो बगदाद में एक टीचर हुआ करता था, लेकिन एक दिन अमेरिकन के हमले से स्कूल के सारे बच्चे मारे गए, इसलिए तब से उसने अमेरिकी सेना से बदला लेने का फैसला किया। इस जगह पर तेज हवा की वजह से काफी धूल उड़ रहे थे, जिस वजह से वो sniper Isaac को देख नहीं पाता। मौका पाकर Matthews अपनी राइफल तक पहुंच जाता है और राइफल से वो sniper पर फायर करता है, लेकिन राइफल रिलोड करते समय वो sniper इसे गोली मार देता है। गोली सीधा Matthews के कंधे पर लगती है। जान बचाने के लिए वो Isaac की तरफ जाने लगता है। Matthews Isaac के पास पहुंच पाता कि उससे पहले वो sniper उसके सिर पर गोली मारता है, जिस वजह से Matthews की यहाँ पर मौत हो जाती है। ये सब देखकर Isaac को काफी हर्ट होता है, क्योंकि उसका साथी उसके ही सामने मारा गया और वो कुछ भी नहीं कर पाया। sniper कहता है कि युद्ध तो पहले ही खत्म हो चुका है और तुम अब तक यहाँ इराक में क्या कर रहे हो? Isaac कहता है कि मुझे नहीं पता, मैं बस अपने घर जाना चाहता हूँ और अपनी फैमिली से मिलना चाहता हूँ। sniper कहता है कि तुम इतनी आसानी से अपने घर नहीं जा सकते, तुम्हें मुझे अपनी कहानी बतानी होगी और तुम तब तक जिंदा रहोगे जब तक तुम मुझसे बात करते रहोगे। Isaac यहाँ रोने लगता है और कहता है कि हाँ, मैंने ही डीन को मारा है, मैं अपने दुश्मन sniper को मारने वाला था, लेकिन मेरा निशाना चूक गया, जिस वजह से वो गोली डीन को जा लगी और वो मारा गया। लेकिन आज तक मैंने सबसे झूठ बोला है कि डीन को दुश्मनों ने मारा है। sniper से बात करते समय Isaac को रेडियो पर कुछ हलचल सुनाई देती है। Isaac देखता है कि बेस के लोग उससे कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, इसीलिए Isaac उनसे बात करने की कोशिश करता है, लेकिन इसकी आवाज उन लोगों तक नहीं पहुंचती। वो बस उनकी आवाज सुन सकता था। Isaac यहाँ sniper की आवाज सुनता है जो बेस के लोगों से कांटेक्ट करके उनसे मदद मांग रहा था। बेस के लोगों को लगता है कि रेडियो पर जो उनसे बात कर रहा है वो Isaac है, लेकिन वो sniper था। Isaac को यहाँ सारी बात समझ आ जाती है और उसे पता चल जाता है कि यहाँ पर जितने भी वर्कर काम कर रहे थे उन्होंने कभी मदद मांगी ही नहीं, क्योंकि उस sniper ने उन्हें पहले ही मार दिया था और उसी ने बेस पर कांटेक्ट किया था ताकि मदद के लिए और सोल्जर्स यहाँ पर आए और वो उन्हें भी मार दे। वो sniper यहाँ जाल बिछाकर एक एक अमेरिकन सोल्जर्स को मार रहा था। Isaac को एहसास होता है कि वो sniper कितना ज्यादा खतरनाक है। Isaac यहाँ बेहोश हो जाता है। कुछ समय बाद जब उसे होश आता है तब उसे यहाँ हेलीकॉप्टर की आवाज सुनाई देती है। Isaac sniper से बात करने की कोशिश करता है, लेकिन वो कोई उत्तर नहीं देता। Isaac को लगता है कि शायद वो sniper सो रहा है, इसीलिए ये जल्दी से Matthews की राइफल अपनी तरफ खींचता है। वो देखता है कि दो हेलीकॉप्टर उसकी तरफ आ रहे हैं जिन्हें उस sniper ने यहाँ बुलाया था। Isaac अपनी वॉल को गिरा देता है और उस कचरे के ढेर की तरफ निशाना लगाता है। sniper भी Isaac पर निशाना लगाए बैठा हुआ था, लेकिन धूल की वजह से उसे कुछ दिखाई नहीं देता।
sniper उस पर फायर करता है, जिस वजह से Isaac उस रोशनी को देख लेता है। वो ठीक उसी जगह पर फायर करता है जहां से उसने रोशनी देखी थी। sniper अब कोई भी हरकत नहीं करता, जिसे देख Isaac को लगता है कि इसने उस sniper को मार दिया। Isaac उठकर खड़ा हो जाता है, लेकिन वो अभी भी डर रहा था, क्योंकि अगर sniper जिंदा हुआ तो वो इसे मार देगा। लेकिन इस पर कोई भी फायरिंग नहीं होती। Isaac को कंफर्म हो जाता है कि वो sniper अब मर चुका है। हेलीकॉप्टर यहाँ लैंड होती है। सोल्जर्स Isaac को हेलीकॉप्टर में ले जाने लगते हैं। Isaac बार बार उनसे कहता है कि उस कचरे के ढेर में चेक करो, लेकिन कोई भी उसकी बातों पर ध्यान नहीं देता, क्योंकि Isaac की आवाज साफ नहीं होती। वो लोग उसे लेकर यहाँ से जाने लगते हैं। जैसे ही हेलीकॉप्टर टेक ऑफ करता है, वैसे ही वो sniper इन पर गोलियां चलाने लगता है। sniper उन सभी को मार देता है, जिस वजह से उनका हेलीकॉप्टर नीचे गिरकर क्रैश हो जाता है। Isaac Matthews के साथ साथ वो सारे सोल्जर्स भी यहाँ मारे जाते हैं और उसी के साथ ये फिल्म यहीं पर खत्म हो जाती है।